आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए आज बनाने जाते हैं कढ़ी। कढ़ी तो सभी बनाते हैं, पर मैं आपको आज बहुत ही अलग तरीके से बताने जा रही हूँ। तो यहाँ सबसे पहले दही या छाछ जो भी है आप ले लीजिए। इसमें डाल देती हूँ दो चम्मच बेसन, या जितने आपने दही लिए उस हिसाब से डाल दीजिए। इसमें डाल देते हैं मसाले, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, नमक स्वाद के हिसाब से डालिए और इसको अच्छे से फेंट लेते हैं। इस तरीके से अच्छे से इसको मथ लेना है और फिर आपको कढ़ी बनाना है। तो दही या छाछ जो भी है, जितना खट्टा हो तो इसमें पानी डाल दीजिए, बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है। यहाँ मैं बनाने जा रही हूँ लोहे की कढ़ाई में कढ़ी। आप जब भी बनाओ तो लोहे की कढ़ाई में बनाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और देसी घी से इसका छोंक लगा रही हूँ। इसमें मैंने जीरा डाला है और लहसुन डाल दिया है कट करके। इसमें डाल देते हैं मिर्ची। मिर्ची जितने आप पसंद करते हो उस हिसाब से दो हरी मिर्ची डाली है मैंने कट करके, एकदम बारीक कट कर लीजिए और अच्छे से इसको फ्राई कर लेते हैं इस तरीके से। तो कढ़ी आप एक बार मेरे कहने से आप देसी घी का छोंक लगा के बनाइए, बहुत टेस्टी बनती है। यहाँ एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल देती हूँ और हल्दी पाउडर डाल के फिर से इस तरीके से चला देते हैं। और इसमें डालिए अच्छे से हींग। हींग का छोंक लगाना बहुत ज़रूरी होता है कढ़ी में और बहुत अच्छा फ्लेवर भी आता है। गैस के फ्लेम को एकदम स्लो कर रखा है मैंने। अब डाल देते हैं जो बेसन डाल के दही को फेंट के रखा वो, और ये डालने के बाद में आपको एकदम बराबर चलाना है। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और अब गैस के फ्लेम एक बार फुल कर देते हैं। फुल फ्लेम पे जितनी देर ये बॉईल नहीं आती है तब तक आपको इस तरीके से चलाते हुए रहना है, क्योंकि चलाते नहीं है तो ये छाछ फट सकती है और छाछ क्या फट जाती है तो इसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है। तो आप एक बार आप किस तरीके से कढ़ी बनाते हो वो भी मुझे कमेंट करके बताइए, और आप एक बार जैसे मैं बना रही हूँ उस तरीके से भी बना के देखिए। तो कढ़ी का कलर से आपको पता चल रहा है कि कितनी अच्छी बनी है। ये इतनी टेस्टी बनती है कि आपका बार-बार मन करेगा कि यही कढ़ी बना के अपन खाए। तो ये देखिए कढ़ी को कम से कम 10-15 मिनट पकाना है, क्योंकि जितनी पकाते हो उतनी टेस्टी बनती है। यहाँ मैंने डाल दिया है एक कटोरी बूंदी। बूंदी जो सिंपल बूंदी आती है, जो रायता वगैरह बनाते हैं अपन, वो बूंदी डालनी है। तो वो बूंदी मैंने डाल दी है। कढ़ी पक गई है। अब इसको छोंक लगा देते हैं। वापस से मैंने घी डाला है, उसमें राई और हींग डाल दी है और इसमें डाल दिए मैंने कड़ी पत्ते और खूब सारा डाल देते हैं हरा धनिया।
तो हरा धनिया डालने के बाद में देखिए जो घी और ये छोंक बनाया, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर डाला, ये छोंक ऊपर डाल देते हैं। तो इस तरीके से बहुत ही सिंपल तरीके से ये पाँच मिनट में कढ़ी बन जाती है। जैसे पकने में टाइम लगता है, पकने में दस पंद्रह मिनट आप आराम से पकाइए, जितने पकाते हो उतनी अच्छी कढ़ी बन के तैयारी होती है। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से थिक भी हो गई है। तो चलिए आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए।